नमस्कार, मैं हूं प्रियंका, आप देख रहे हैं vdtv bharat. हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार रह चुके मनोज कुमार का आज जन्मदिन है। Bollywood में जब भी देशभक्ति की बात की जाती है तो एक्टर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर मनोज कुमार को जरूर याद करते हैं। आज उनका चौरासीवां जन्मदिन है। बहुत कम लोग जानते होंगे कि मनोज कुमार Refugee बनकर हिंदुस्तान आए थे, फिर कैसे हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार बन गए। आइए उनकी जिंदगी के दिलचस्प किस्सों को आपको बताते हैं। उन्होंने इंडस्ट्री में आने पर अपना नाम बदला और उसके पीछे दिलीप कुमार का कनेक्शन है। मनोज कुमार दिलीप कुमार की एक्टिंग के दीवाने थे। जब वे 11 साल के थे तब उन्होंने फिल्म शबनम देखी। इस फिल्म में उन्हें दिलीप कुमार की एक्टिंग बहुत पसंद आई थी, जिसके बाद में जब उन्होंने फिल्मों में एंट्री करने का फैसला लिया तो उन्होंने अपना नाम बदलकर मनोज कुमार रख लिया था, जो फिल्म शबनम में दिलीप कुमार के किरदार का नाम था। मनोज कुमार का पूरा नाम हरिकिशन गिरी गोस्वामी है। उनका जन्म 24 जुलाई 1937 को हुआ था। मनोज कुमार को भरत कुमार के नाम से भी जाना जाता है। हिंदी सिनेमा के सुपरस्टार रह चुके मनोज कुमार का जन्म पाकिस्तान के एबटाबाद में हुआ था। उन्होंने अपनी बेहतरीन एक्टिंग से कई सालों तक ऑडियंस का दिल जीता। उनकी फिल्में रोटी, कपड़ा और मकान, पूरब और पश्चिम, क्रांति और उपकार आज भी सभी को बहुत पसंद आती है। इन फिल्मों में उनके किरदार Bollywood में अमर हो गए हैं। मनोज कुमार ने अपनी पत्नी शशि की सलाह पर फिल्मों में काम करना शुरू किया था। Bollywood में देशभक्ति का दौर लाने वाले किसी एक्टर का श्रेय जाता है तो वो मनोज कुमार को मिलता है। फिल्म उपकार के लिए 1968 में नेशनल फिल्म अवार्ड मिला था। 1972 में बेईमान के लिए फिल्म फेयर अवार्ड मिला। उन्नीस सौ बानवे में कला में योगदान के लिए पद्मश्री से नवाजा गया। साल 1999 में फिल्म फेयर का लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। उन्हें साल 2016 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार से नवाजा गया। निजी जिंदगी की बात करें तो मनोज कुमार और शशि के दो बेटे हैं, जिनका नाम विशाल और कुणाल है।